नमस्कार मैं हूँ प्रियंका और आप देख रहे हैं दनगरी नियूस इस्पाय थ्रिलर फिर्म 2014 यानि 2014 आ गई है कुछ सवालों के जवाब देने के लिए फिल्म से करिश्माई अभिनेता जैकी शौफ को लीड रोल दिया गया है और वो बड़े परदे पर वापसी कर रहे हैं जस बात ये है कि फिल्म का टीजर पोस्टर ठीक उस दिन रिलीज हुआ है जिस दिन उनके बेटे टाइगर के अगले फिल्म गंपत के इवेंट को लेकर मुंबई में काफी अफरा तफरी मची हुई है रुमांचक जासुसी त्रिलर फिल्म 2014 के टीजर पोस्टर की काफी चड़चा हो रही है इस फिल्म में मीडिया दौरा रिपोर्ट की गई सची घटनाओं के साथ एक काल्पनिक कहानी को जोड़ा गया है श्रवन्ट तिवारी ने इसको डिरेक्ट किया है और उसकी राइटर भी है फिल्म की कहानी शुरू होती है 2014 में जब देश के एक राज्य के मुख्य मंत्री को देश के अगामी प्रधान मंत्री की रूप में देखा जा रहा है फिल्म के मुताबिक देश के दुश्मन साजिश करके उन्हें रोपना चाते और विदेशी एजन्सियों की इन साजिशों को रोकने का बीड़ा उठाता है एक रिटायर कैप्टेन खन्ना पर अधारित फिल्म निर्देशक श्रवंट तिवारी ने बताया कि 2014 की कहानी जासूसी थ्रीलर है जो जासूसी की रिस्क वाली दुनिया के एक जलाक आपको पेश करेगी ये साहस साजिश और नयाय की कभी भी खत्म नहीं होने वाली कहानी है एक दिल्चस्प रहसे जासूसी और अंतराश्टिय साजिश पर अधारित फिल्म मार्स 2024 में रिलीस को तैयार होगी अभी के लिए फ्लाल इतना ही नमस्कार